आज इस वीडियो के अंदर जितना भी सवाल मैं बताऊंगा, सारा सवाल आपके बोर्ड परीक्षा में पांच बार से ज़्यादा बार आया हुआ है। और शुरुआत के दो तीन सवाल ऐसे हैं जो लगभग आठ बार तक भी पूछे जा चुके हैं आपके बोर्ड एग्जाम में। तो जो भी स्टूडेंट्स इस वीडियो को पा गए हैं, देख रहे हैं, तो वे समझ लें अपने आप को कि वे लकी हैं। बड़े भाग्य से कोई वीडियो उनके सामने आ जाती है और उस वीडियो के अंदर का सवाल एग्जाम में भी मिल जाता है। तो जितने भी लोग लकी हैं, इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में लिखेंगे I am lucky. Comment में क्या लिखना है? I am lucky. बस अगर आप ये बात लिखते हैं तो मैं समझूंगा कि आप भी लकी हैं और एग्ज़ाम में ज़रूर आपका लक काम करेगा। ऐसी उम्मीद के साथ वीडियो की शुरुआत करते हैं। लेकिन अगर पहला चैप्टर से तेरहवां चैप्टर तक गणित में आपकी तैयारी हो ही नहीं पाई है तो सिर्फ दो सौ रुपये खर्च कीजिए। मैं आपको सोलह घंटे की वीडियो दूंगा। उन सोलह घंटे की वीडियो में कंप्लीट मैथ के निचोड़ निचोड़ करके सिर्फ वही क्वेश्चन मैंने बताया है जो क्वेश्चन बार बार एग्जाम में आता है। समझे मेरी बात को? तो इधर उधर सर्च करके हजारों लाखों वीडियो आपके सामने आती हैं, सबको देख देख के अपना समय बर्बाद करने का समय नहीं है। अब समय लगाने का सही समय है और समय वहीं पे लगाइए, समय वहीं खर्च करिए जिससे आपको फ़ायदा हो, जो आपके बोर्ड परीक्षा में आपके मदद करे, जो वीडियो से आपका अच्छा नंबर आया वैसी वीडियो देखिए। तो वैसी वीडियो कहाँ है? हर टीचर अपना पेड कोर्स लॉन्च किया हुआ है, तो मैंने भी अपना पेड कोर्स लॉन्च किया है। बस दो सौ रुपये फीस से कंप्लीट मैथ का निचोड़ आपको दूंगा, जिसके सहारे आप सौ नंबर के पेपर में से पैंसठ सत्तर नंबर बड़े आसानी से पा सकते हो। मुझे झूठ नहीं बोलना कि सौ में से सौ पाओगे, अंठानवे पाओगे। अरे यार, एक महीना में या पंद्रह बीस दिन में पढ़ के कोई अंठानवे पाता तो पूरा साल क्यों पढ़ाई करता? बोलो, सही है ना? तो जो हो सकता है मैं सिर्फ वही बताया हूँ। तो नंबर आपको दे देता हूँ, यही नंबर है, इसी पर कॉल करना है, पचहत्तर पच्चीस इक्यासी अस्सी अड़तीस। इसी पे कॉल करिए, बात करिए, मैं चाहे मेरी टीम का कोई मेंबर आपसे बात करेगा और आपको कोर्स मिल जाएगा। तो आज के सवाल शुरू करते हैं। लकी स्टूडेंट्स लकी वीडियो पा चुके हैं।
हाँ, तो सवाल यही है, और इसको आलतू फालतू सवाल मत समझना। मेरे पास भी पेपर है, वो भी एक साल का नहीं कई साल का, पंच मार के मैंने रखा है। इसके बीच में से मैंने पाया, विद्या में, अवतार में, हर एक क्वेश्चन बैंक में पाया। बहुत सारे बच्चे एग्जाम दे के आते हैं हर साल, तो व्हाट्सएप पर फोटो भेजते हैं अपने पेपर का, उसमें भी पाया हूँ। इसी नाते खोज खोज करके लाया हूँ। इसको देखना, कमेंट में लिखना I am lucky. जो लोग लिखेंगे भगवान उनको एग्जाम में भी लकी बनाएगा और वे लकी होने का फायदा पाएंगे। देखो सवाल कैसे करना है, वेक्टर ए बराबर यहाँ से यहाँ तक, वेक्टर बी बराबर यहाँ से यहाँ तक। सिद्ध करना है कि इनके बीच का कोण 60 डिग्री है। पहला काम, किसी लड़के को एक भी अक्षर नहीं आ रहा है तो भी दो लाइन तो फ्री फंड का लिखेगा। कैसे बताता हूँ, यहाँ से देख के यहाँ तक एक बार यहाँ लिख दो। मान लो किसी को एक भी अक्षर नहीं आ रहा, इस वीडियो को उसने देखा ही नहीं है, मान लो भूल जाओगे कल, तो भी कैसे करना है बता रहा हूँ। एग्जाम में मान लो यही आ गया, तुम्हें आ नहीं रहा है, फिर भी कैसे तुम, अगर ये 4 नंबर का है तो कैसे तुम 2 नंबर बिना कुछ किए, बिना किसी मेहनत के 2 नंबर पा सकते हो, वो भी बता रहा हूँ। देखो यहाँ से यहाँ तक देख के लिख दिए, फिर यहाँ से यहाँ तक देख के लिख दो, ठीक है। दो लाइन लिख दिया देख कर, देख के लिखना है ना, अभी तो अपना दिमाग लगाया नहीं, दो लाइन का काम हो गया, तो कुछ तो नंबर पाने का काम हो गया। 4 नंबर में से नहीं दो तो एक तो मिलेगा। बोलो, मेरी वीडियो देखोगे सीखोगे कि सवाल अगर नहीं भी आ रहा फिर भी कुछ पा जाएंगे कैसे, ये तरीका है। अब इनके बीच का कोण 60 सिद्ध करना है, ठीक है, कोई बात नहीं। तो अब क्या करना है मुझे, फिर मैं देख के लिखने जा रहा हूँ। इनके बीच का कोण ज्ञात करने के लिए देख ही देख, आधा से ज्यादा सवाल सिर्फ देख ही देखा लिखते हैं। कैसे बताता हूँ, लिखेंगे vector A dot vector B बराबर चिन्ह लगा के कोष्टक में ए का मान यहाँ से लेके यहाँ तक देख के यहाँ लिखना है। देखो यहाँ से यहाँ तक देख के लिखना है, कोष्टक बंद, ये डॉट भी देख के यहाँ लिख दो, इसका मान ये वाला कोष्टक में यहाँ से देख करके यहाँ लिखो, तीन I minus two J plus K, कोष्टक बंद। अभी बताओ इस कोष्टक के अंदर जो लिखा गया है तो क्या ये पहले से याद किया गया था क्या? नहीं ना, इसी लाइन में से ऊपर से देख के मैंने यहाँ लिखा। इस कोष्टक के अंदर क्या मैंने पहले से याद किया था? नहीं ना, ये देख के लिखा हूँ कहाँ से, ये वाला है। अभी बताओ तुम पूरा समझ रहे हो ना? ए चिला, पूरा समझ रहे हो ना? एग्जाम में आ जाएगा तो दिल खुश होगा कि नहीं खुश होगा? होगा होगा होगा, कहीं ना कहीं एग्जाम में आएगा जरूर। अब देखो बराबर के नीचे बराबर, अब गुणा करना है, ये इंटू है मतलब गुणा करना है। तो गुणा करना इसका इतना आसान है कि क्लास वन का बच्चा भी करेगा। कैसे देखो, आई के बगल वाले से, आई के बगल वाले से, बस आई का बगल वाला दो है, आई का बगल वाला तीन है, तो दो और तीन का गुणा, तो दो का पहाड़ा तीन बार पढ़ो, दो तीन छः हो गया। अब यहाँ पहले चिन्हों को देखो, प्लस है और यहाँ माइनस है, तो प्लस और माइनस चिन्ह का पहले गुणा कर लीजिए। प्लस माइनस का गुणा माइनस होता है। जे के बगल में कुछ भी नहीं लिखा है तो टेंशन नहीं है, जब कुछ भी ना लिखा हो तो समझना चाहिए कि वन लिखा है। कितना? वन, ठीक है। तो जे के बगल में वन है और यहाँ जे के बगल में दो है, तो वन का पहाड़ा दो बार पढ़ दीजिए, वन का पहाड़ा दो बार, तो एक दूना दो होगा। <laughs> ये हो गया। और ऐसे के के बगल में तीन है, चिन्ह का पहले गुणा कर लो, चिन्ह का प्लस का प्लस में करेंगे तो प्लस आएगा, तीन का यहाँ के के बगल में कुछ भी नहीं है, तो मैंने अभी अभी बताया जब कुछ भी न रहे तो कितना मानना है, वन, बताया हूँ ना। तो ऐसे ही बेटा के के बगल में तीन है, के के बगल में वन है, तो तीन का पहाड़ा एक बार पढ़िए, तीन एकम तीन। अब प्लस प्लस को जोड़ लो, छः और तीन कितना हुआ नौ, और नौ में से दो घट जाएगा कितना आएगा, अरे भाई छः तीन नौ, नौ में से दो घटा दीजिए सात। ये गुणा बताओ आसान था कि नहीं आसान था? क्लास वन का बच्चा समझेगा कि नहीं समझेगा? पूरा समझेगा। कौन ऐसा है जो कह देगा कि सर जी समझ में नहीं आ रहा है? बोलो यार, मजाक मजाक में हम लोग सवाल सिखा देते हैं, तुम लोग तो सीरियस हो क्योंकि तुम्हारा एग्जाम है। अब देखो ए बी डॉट में आ गया, अब इन दोनों का माड निकालना है, दोनों का क्या निकालना है, माड। माड मीन्स मापांक निकालना है, ठीक है। आइए निकालते हैं।
दो गो खड़ा खड़ा डंडा के बीच में वेक्टर ए लिख दीजिए, बराबर चिन्ह लगा दीजिए, करड़ी बना के ऐसे लिखिए। तो वेक्टर ए यहाँ पर है, वेक्टर ए वाली लाइन खोजो खोजो खोजो, यहाँ पर है, ये लाइन है ना। तो यहाँ पर आई के बगल वाले को यहाँ ला के लिखेंगे और स्क्वायर लगा देंगे, जे के बगल वाले को यहाँ ला के लिखेंगे स्क्वायर, के के बगल वाले को ला के लिखेंगे स्क्वायर, ठीक है। आई के बगल में टू है, टू का स्क्वायर प्लस जे के बगल में कोई नहीं है, तो मैंने बताया जब कोई नहीं तो वहाँ वन होता है, चला तो वन का स्क्वायर, के के बगल में तीन है तो तीन का स्क्वायर। अब देख लीजिए, दो का स्क्वायर चार होता है, वन का स्क्वायर वन होता है, तीन का स्क्वायर तीन तरीका नौ होता है, नौ एक दस चार चौदह, करड़ी में आ गया चौदह। अब वेक्टर ए के ठीक नीचे दो गो डंडा में वेक्टर बी लिखेंगे, ठीक है। अब करड़ी बनाएंगे, वेक्टर बी वाली लाइन खोजिए, <clears throat> आई के बगल में कितना तीन है तो यहाँ तीन पे स्क्वायर, जे के बगल में माइनस में दो है तो माइनस दो का स्क्वायर, के के बगल में कुछ भी नहीं, जब कुछ भी नहीं तो कितना, कई बार आ गया आपके सामने इसी सवाल में, एक, समझे भाई, तो एक का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर होता है नौ, माइनस दो का स्क्वायर होता है चार, वन का स्क्वायर होता है वन, ठीक है। नौ चार तेरह एक चौदह, ठीक है, ये भी आ गया करड़ी में चौदह। अब तक मैंने क्या किया, इतना आसान आसान स्टेप बताया कि हर वो बच्चा बच्ची जिसने कभी गणित की किताब खरीदा नहीं तो खोलेगा कैसे, वो भी समझेगा, ठीक है। देखो <laughs> vector A vector B mod में निकाल लिया मान। अब बारी है सूत्र सिद्ध करने का। अब बारी है क्या, सूत्र सिद्ध करने का। तो निकालते हैं, लिखेंगे कोण थीटा बराबर cos inverse vector A dot vector B बटे mod vector A mod vector B, ठीक है। यही सूत्र है, इसे पहले से याद करना पड़ेगा। ये इसको कहो कठिन चाहे कहो आसान, इसे क्या करना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा। यही क्या है, सूत्र है। तो ध्यान से देखो, मैं समझा रहा हूँ, दिमाग में बैठ जाएगा।
वेक्टर ए बी ऊपर है, ए बी नीचे है, ऊपर वाला बिना माड के, नीचे वाला माड के है। मतलब नीचे वेक्टर ए में दोनों डंडा लगा है, बी के अगल बगल डंडा लगा है, और ऊपर में क्या डंडा फंडा नहीं है, ऊपर हैंड फ्री है, नीचे डंडा डंडा के अंदर बंद है, समझे। आगे देखो, थीटा बराबर cos inverse vector A dot vector B का मान, vector A dot vector B का मान देखो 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 सात है, कितना है, सात है। माड में वेक्टर ए का मान यहाँ देखो करड़ी में चौदह है, और माड में वेक्टर बी का मान भी क्या है, करड़ी में चौदह है। तो थीटा बराबर कास इनवर्स सात बटे, देखिए कड़ी में चौदह गुणे कड़ी में चौदह, एक ही चीज जब दो बार करड़ी में लिखा जाता है तो करड़ी भी गायब और एक बार चौदह भी गायब, सिर्फ चौदह बचेगा, ठीक है। तो चौदह गुणे चौदह दो सौ नवासी करके करड़ी में से बाहर निकालो, चाहे ऐसे ही निकाल दो, बस चौदह आएगा नीचे। सात से चौदह काटेंगे, एक बटे दो, और ये कास कितने का मान होता है, एक बटे दो, कास साठ का, ये एक बटे दो कास कितने का मान है, साठ का। तो लिखेंगे थीटा बराबर साठ डिग्री, यही तो सिद्ध करके लाना था। देखो कोण साठ है तो देखिए कोण साठ आ गया। अब कोई बालक बालिका मेरे से ये नहीं कहेगा कि गुरुजी मेरे को समझ नहीं आया, और पूरी स्क्रीन का स्क्रीनशॉट लेने का आपका हक है, तो ले लीजिए, मैं थोड़ा किनारे हो जाता हूँ, ठीक है, ले लीजिए, ले लिया। इतना बेहतर तरीके से मैंने आज बताया है ना कि पूरी एग्ज़ाम तक तो आपको भूलेगा नहीं। अगला सवाल बता रहे उस पर गौर से देखिएगा, ठीक है। ये सवाल जरा देखो, ये भी आपके बीच का कोण ज्ञात करना, इसमें पूरी गारंटी लेता हूं कि इस सवाल को हल करने के लिए जिस सूत्र की जरूरत पड़ेगी वो सूत्र तो बहुत भारी, बहुत कठिन, बहुत जल्दी भूल जाता है, लेकिन मैं गारंटी लेता हूं कि आज अभी बिना याद किए याद करा दूंगा और परीक्षा तक नहीं भूलेगा, इस बात की पूरी गारंटी है भाई। वीडियो के नीचे कमेंट में लिख चुके हो ना I am lucky, अब इस सूत्र को सीखने के बाद कमेंट में लिखना I am so lucky, मैं इतना लकी हूँ, सच बता रहा हूँ। कमेंट में लिखना, तुम जितना लिखोगे उतना अंदर से उत्साह आएगा कि और बेस्ट वीडियो बनाओ, आप तक पहुँचाओ। तो I am so lucky अभी नहीं लिखना, जब सूत्र याद हो जाए, जाने अनजाने में याद हो जाए तब लिखिएगा, ठीक है। चलिए, रेखा इतना और इतना के बीच का कोण ज्ञात करना है। चार नंबर का ये एग्जाम का मटेरियल है, ये चार नंबर का माल है, ठीक है ना। मेला में जाते हैं ना, हर माल दस रुपया। तो आज के वीडियो का हर सवाल चार नंबर, हर सवाल चार नंबर वाला, लेकिन इसको सूत्र बहुत कठिन है, याद कराता हूँ। हम्म, पहले तो सूत्र याद करवाना है, लेकिन उससे पहले ये नीचे वाला, नीचे वाला, नीचे वाला क्या है, ये नीचे वाला, नीचे वाला, नीचे वाला क्या है, इसे देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखो A one B one C one, ये जो और के पहले इधर है ना, मेरे हाथ के इधर जिधर हाथ भाग रहा मेरा, नीचे वाला, नीचे वाला, नीचे वाला को क्या लिखेंगे, ए वन लिखेंगे, बी वन, सी वन, बराबर चिन्ह, बराबर चिन्ह, बराबर चिन्ह, तीन पाँच चार, तीन पाँच चार, और थोड़ा एक डंडा खींच दीजिए, फिर लिखिए आप A two B two C two, बराबर बराबर बराबर। अब इसके नीचे वाला एक एक दो, एक एक दो। अब बता दो मेरे बाबू, बचपन में ए बी सी पढ़े थे कि नहीं पढ़े थे? अभी भी याद होगा, भूल नहीं गए हो ए बी सी। वही चीज़ तो मैंने लिखा है बेटा, A B C A B C one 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 two two two. अब फिर यहाँ से नीचे वाला तीन पाँच चार, यहाँ देखो तीन पाँच चार, फिर यहाँ चलो एक एक दो, एक एक दो। देख के लिखा हूँ भाई, ये सवाल मैं दिया था, मैं अपने पर मर्जी से याद वाद नहीं किया था। आप भी सवाल में पाना तो देख के लिख देना, A one B one C one और A two B two C two लिख लोगे ना। अब देखो, अब सूत्र याद कराऊंगा तब जाके लिखना I am so lucky. लेकिन याद हो जाएगा जिसको वही लिखेगा, सब लोग नहीं लिखेंगे, ठीक है ना। देखो सूत्र क्या है, <coughs> सूत्र है कास थीटा बराबर, अब कक्षा बारह में आ गए तो थोड़ा आपका हिस्सा थोड़ा डबल हो जाना चाहिए। आपका हिस्सा कैसा, डबल। हाई स्कूल में थे तो सिंगल, लेकिन अब आप डबल, थोड़ा डबल बोर्ड का एग्जाम देने वाले हो। हाई स्कूल का सिंगल बोर्ड था, ये समझो डबल बोर्ड हो गया आपका, दूसरा बोर्ड है ना। तो ए को, बी को, सी को डबल करना यानी दो बार करना है। दो बार ए लिख देना है, दो बार बी लिख देना है, दो बार सी लिख देना है। क्या सुना आपने? कितनी बार? दो बार। दो बार ए, दो बार बी, दो बार सी। बस हम आपको सिर्फ ए बी सी में ही पढ़ा देंगे। दो बार ए, ठीक है, दो बार बी, दो बार सी लिख दिया हमने। अब one two one two one two, और जो बीच में जगह है वहाँ पर प्लस प्लस बटे की लाइन, ठीक है। दो बार ए, दो बार बी, दो बार सी, फिर one two one two one two one two one two one two, बस। अब बेटा दो बार करड़ी भी बना दो। आपको हर काम दो बार करना है, हर काम दो बार करना है। करड़ी अगर बन गई तो दो बार करड़ी बनेगी बेटा, ऐसे, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे A B C, A plus B plus C यहाँ लिख दिया। तो जब दो बार करड़ी है तो A plus B plus C भी दो बार लिख दो ना, A plus B plus C. अब ना हिसाब हिसाब बराबर हुआ कि दो बार करड़ी तो दो बार A plus B plus C, A plus B plus C, एक बार इसमें लिख दिया, एक बार इसमें लिख दिया, दोनों का मिला के दो बार हो गया ना A plus B plus C. बोलो तो अंश में दो बार ए था, दो बार बी था, दो बार सी था। हर में दो बार करड़ी है, फिर करड़ी के अंदर A plus B plus C, A plus B plus C, हो गया काम। अच्छा, इसको लिखेंगे वन वन वन, इसको लिखेंगे टू टू टू। आप बताइए क्लास वन की चीज़ें हम आपको पढ़ा रहे हैं, one two one two three, one two A B C किस क्लास का चीज़ है ये बताइएगा। L K G U K G nursery वाले यार पढ़ते हैं वन टू टू और ए बी सी। अब आपका बचपन आपको याद आए तो अच्छी बात है ना। अब ये सूत्र रेडी हो गया, सूत्र रेडी हो गया, कास थीटा बराबर इतना। अब ये सूत्र याद करने की ज़रूरत नहीं है, एक बार ज़रा मैं अपने इसको पीठ से ढक लेता हूँ। ढक लिया। अब इसको आप मेरे साथ जरा सोच के देखिए सूत्र कैसे लिखा गया था। कास थीटा बराबर लिख के दो बार ए था, दो बार बी था, दो बार सी था, फिर दोनों ए के नीचे वन टू, दोनों बी के नीचे वन टू, दोनों सी के नीचे वन टू, बीच में जो खाली जगह था वहाँ पे प्लस प्लस, अंश पे जो लिखना था वो लिख गया, बटे की लाइन खींच दी गई। अब नीचे दो बार करड़ी बना गया, उसके अंदर A plus B plus C लिखा गया दोनों करड़ी में। पहले करड़ी में ए बी सी के नीचे वन वन वन, दूसरे करड़ी में ए बी सी के नीचे टू टू टू। एक बार फिर से मेरे साथ try to understand, try to speak, try to learn, try to think, सोचने का प्रयास करिए कि कैसे लिखा हूँ। कॉस थीटा बराबर दो बार ए है, फिर दो बार बी है, फिर दो बार सी है, उनके नीचे one two one two one two है, फिर बीच में प्लस चिन्ह डाल देना है। बटा की लाइन खींचेंगे, बटे के नीचे दो बार करड़ी बनाना है, दोनों करड़ी के अंदर A plus B plus C लिख देना है। फिर पहली करड़ी के अंदर वन वन वन, दूसरी करड़ी के अंदर टू टू टू। समझ गए? समझ गए? इतना समझ गए ना? अगर आप इतना समझ गए तो समझ लीजिए कि आप सब कुछ समझ गए। आपके सामने यही सूत्र है ना, इसी सूत्र का तो आपको क्या करना है, स्मरण करना है। बस एक चीज मैंने जानबूझ करके रोक रखा था, क्या? स्क्वायर लगाना है। सारे करड़ी के अंदर जितने हैं सब पे स्क्वायर दो घात, दो घात, दो घात, दो घात, इसमें सब में करना था। इस नाते मैंने कहा भाई सब में करना है तो दो घात, दो घात, दो घात, दो घात, दो घात। इस सूत्र में दो का बड़ा कमाल है। दो बार ए, दो बार बी, दो बार सी, दो बार करड़ी, दो दो घात सबके ऊपर लगा है। क्या बात है, जरा सोचो, भूल जाए तो दो दो बार की बात याद रखना, तुम्हें याद आ जाएगा। अब इस सूत्र का इस्तेमाल कैसे करना देखो, अगर यह सूत्र याद हो गया तो कसम से सवाल गलत नहीं होगा। अब कमेंट में लिखना अगर सूत्र याद हो गया है, क्या लिखना, I am so lucky. Short video चलाना, सो ब्यूटीफुल, ये, ये तमाम आता है, तो आप भी I am so lucky लिखिए। आप देखो ए वन की जगह पर ए वन के सामने वाला आएगा, ए वन की जगह पर ए वन के सामने तीन है, ए टू की जगह पर ए टू के सामने वन है, यानी तीन और वन आ रहा है यहाँ, यहाँ, यहाँ तीन, यहाँ एक, तीन दोनों के बीच में गुणे का संबंध है, तो तीन गुणे एक plus B one B two, मतलब बी वन पाँच बी टू एक, तो पाँच गुणे एक आएगा, पाँच और गुणे एक plus C one C two, तो सी वन वन चार है, सी टू वन दो है, तो चार गुणे दो आएगा। ठीक है, करड़ी बनाइए भाई, A one B one C one, मतलब तीन पाँच चार, तीनों पर स्क्वायर। देखो तीनों पर स्क्वायर है ना, तो तीन का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर, चार का स्क्वायर।
दूसरी करड़ी में A two B two C two यानी वन वन टू, तीनों पर स्क्वायर लगा दो। वन का स्क्वायर टू का, वन का स्क्वायर वन का स्क्वायर टू का स्क्वायर, वन का स्क्वायर वन का स्क्वायर टू का स्क्वायर। अब ये वाली लाइन जो मैंने दो अंगुली के बीच में दिखा रहा हूँ, इसको वहाँ लेके लिखेंगे हम। तीन का एक में गुणा करो, तीन एकम तीन आएगा। पाँच का एक में करो, पाँच एकम पाँच आएगा। चार दूना आठ आएगा। तीन का नौ, पाँच का पच्चीस, चार का सोलह, नौ पच्चीस सोलह। पहली करड़ी में क्या, नौ पच्चीस सोलह। दूसरी करड़ी में क्या रहेगा भाई, एक का स्क्वायर एक, एक का स्क्वायर एक, दो का स्क्वायर चार, एक एक चार, एक एक चार, ठीक है। तो कास थीटा बराबर तीन पाँच आठ, आठ सोलह आ गया, और नीचे पच्चीस नौ कितना होता है, <clears throat> पच्चीस और नौ जोड़ेंगे, नौ पाँच चौदह यानी चौंतीस, चौंतीस में सोलह जोड़ेंगे शायद पचास होगा, चौंतीस में सोलह जोड़ेंगे कितना होगा, पचास। इसमें एक एक दो चार छः, ठीक है। तो कास थीटा बराबर सोलह ऊपर रहने दो, नीचे पचास को लिख देंगे ऐसे, ध्यान दो, पचास छः का तीन सौ, पाँच छः तीस, तीन सौ हो गया ना, आपस में गुणा कर लिया आपने। और तीन सौ को करड़ी से बाहर निकालिए। करड़ी से बाहर निकालने का क्या तरीका है, अरे हाँ, पच्चीस दूना पचास, दो तीन छः, बताता हूँ। सोलह बटे करड़ी में ऐसे पच्चीस दूना पचास हो गया, फिर दो तीन छः हो गया। तो देखो ये दो दूना चार है ना, ये दो दूना चार है, तो चार बारह आएगा दो बनेगा, पच्चीस बारह आएगा पाँच बनेगा। कास थीटा बराबर सोलह ऊपर रह गया और नीचे पच्चीस बारह आया पाँच, और दो दूना चार बाहर आएगा तो दो, और तीन बाहर नहीं आएगा तो करड़ी में रह जाएगा। पाँच दूना दस, दस से सोलह काट लीजिए, अरे दो से सोलह काटो आठ हो गया, आठ बटे पाँच करड़ी में तीन, ठीक है। क्या हुआ, कास थीटा बराबर आठ बटे पाँच करड़ी में तीन, आठ बटे पाँच करड़ी में तीन। शायद आपको दिख नहीं रहा, मैं यहाँ लिख दूँ क्या, मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ। तो थीट कास थीटा है ना, तो थीटा बराबर क्या हो जाएगा, कास इनवर्स थीटा बराबर कास इनवर्स आठ बटे पाँच करड़ी में तीन।
यस यस, बस उत्तर आ गया भाई। भले 27 मिनट की वीडियो हो गई है, लेकिन आपके समझ में अगर आ गई तो आप 27 घंटा की वीडियो देखने से कुछ नहीं सीखे तो 27 मिनट की वीडियो देखने से बहुत कुछ सीख गए। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। और कौन कौन समझ गया वो कमेंट में ज़रूर लिखेगा, I am so lucky. ठीक है, लिखना ज़रूर भाई। अब आपको मैं इसी तरीके से अवकल समीकरण वाला सवाल बताता हूँ। चैप्टर नंबर 9 अवकल समीकरण, और बहुत ही बारीक निगाह रख करके देखिएगा, समझ में तो आएगा ये मैं जानता हूँ, बट कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए बड़े अच्छे ढंग से देखिएगा। X d y by d x बराबर x प्लस वाई लिखा है, अवकल समीकरण को हल कीजिए। <clears throat> समीकरण को हल कीजिए। ठीक है, तो भाई ध्यान से देखना। हाँ, सबसे पहला काम, सबसे पहला काम इसमें क्या करेंगे, y बराबर we x मानेंगे। क्या मानेंगे, y बराबर we x. तो y बराबर we x मान लिया। अब दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो ये dy by D x बराबर प्रथम फलन द्वितीय का अवकलन, x का अवकलन एक हो जाएगा, प्लस द्वितीय फलन इंटू प्रथम का अवकलन यानी v का अवकलन d v upon d x. ठीक है, तो dy by D x बराबर v का वन में गुणा करेंगे तो v plus x d v upon d x. अब क्या करेंगे, इस लाइन को ठीक यहाँ ला के लिखेंगे, ये फर्स्ट लाइन को लाएंगे यहाँ पे, x ऐसे ही रह जाएगा, dy by D x का मान यहाँ से ले लीजिए, यहाँ से dy by d x v plus x d v upon d x, d y by d x का मान क्या है, v plus x d v upon d x, bracket में v plus x d v upon d x बराबर x लिखो प्लस y का वैल्यू कहाँ है, y का वैल्यू यहाँ देखो we x है। ठीक है, अब इस लाइन को सॉल्व कैसे करना है, क्या सोच के सॉल्व करना है, ऐसा सोच के सॉल्व करना है कि v वाला सारा पद बाएं पक्ष में और x वाला सारा पद दाएं पक्ष में हो जाए, बस ऐसा ही सोचना है। X वाला सब कुछ राइट हैंड साइड, v वाला सब कुछ लेफ्ट हैंड साइड आ जाए। तो एक काम करो, x का v में गुणा करो तो x v plus x का एक्स में गुणा करेंगे तो x square d v upon d x बराबर एक्स प्लस वी एक्स। ठीक है, दोनों पक्षों से we x we x, देखो ये भी we x है, ये भी we x है, दोनों पक्षों से कट जाएगा, तो बचेगा क्या, उसे लिख देंगे। तो ये we x और ये we x खत्म खत्म, तो बचेगा x square d v upon d x बराबर में क्या, एक्स। ठीक है, एक्स स्क्वायर को दाहिने पक्ष में ले जाओ, d v upon d x बराबर एक्स बटे में एक्स स्क्वायर, ये एक्स स्क्वायर इधर से इधर जाएगा बटा हो जाएगा, तो d v upon d x, x x cut जाएगा, एक बटे एक्स, डी एक्स को राइट हैंड साइड भेज दो, तो डी वी बराबर एक बटे एक्स डी एक्स। अब दोनों पक्षों का समाकलन कर दो, ऐसे ऐसे, यहाँ पे कुछ भी नहीं है, जहाँ मेरा हाथ है, जहाँ मेरा हाथ है यहाँ पर वन लिख दो ऐसे, दोनों पक्षों का समाकलन करो। डी वी, वी के सापेक्ष वन का समाकलन क्या होगा, डी वी के सापेक्ष वन का समाकलन वी होगा, और एक बटे एक्स का एक्स के सापेक्ष समाकलन क्या होता है, लाग एक्स होता है। लास्ट में जोड़ देंगे सी। वी का मान कहाँ से लाएंगे, यहाँ से लाइए, वी का मान निकालिए यहाँ से, तो एक्स इधर आ जाएगा, एक्स इधर आएगा तो वाई बटे एक्स, तो वाई बटे एक्स बराबर वी, तो वी का मान वाई बटे एक्स यहाँ रख देंगे, बराबर log x plus c. X का राइट हैंड साइड में गुणा कर लो, ठीक है, तो y बराबर हो जाएगा x का लाग में गुणा करेंगे तो हो जाएगा x log x plus x का c में गुणा करेंगे तो हो जाएगा सी एक्स। तो ये हुआ आपका आंसर। ठीक है, तो भाई ये भी चार नंबर ही सवाल है, जिनको जिनको समझ में आ गया है वे लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखेंगे कि सर समझ गए। और जिन लोगों ने I am so lucky लिख दिया है उन लोगों को तो मज़ा आ गया होगा, तभी उन्होंने लिखा होगा। और जिनको मज़ा नहीं आया वे लोग दोबारा वीडियो चाहें तो देख सकते हैं और स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं साइड हो गया हूँ। चलिए मिलते हैं अगले दिन। Thank you.